नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे BTSC ANM को लेकर, जिसमें कि बीटीएससी की तरफ से एक ऑफिशियली नोटिस जारी किया गया। तो वो नोटिस भी हम देखेंगे जो बिहार तकनीकी सेवा आयोग ने नोटिस जारी किया गया है, जो कि आप लोगों के आरक्षण को लेकर है कि ओबीसी, ईबीसी, एससी कैटेगरी और गर्ल्स जो आते हैं उनको क्या कुछ गलतियाँ करने पर आपको आरक्षण नहीं मिलेगा। जैसे कि उस नोटिस में क्लियरली लिखा हुआ है पॉइंट देकर कि आपको ये गलतियां नहीं कर रहे हैं। तो चलिए हम लोग वो ऑफिशियली नोटिस देख लेते हैं जो कि बीटीएससी की तरफ से जारी किया गया है, और उसके बाद हम लोग जानेंगे कि उसको सुधार कैसे किया जा सकता है। तो आप देख सकते हैं इसमें कि पॉइंट नंबर एट और नाइन जो है वो आप लोगों के जो आरक्षण दिया जाएगा उसके रिगार्डिंग ही है। और आप देख सकते हैं कि ये बीटीएससी की तरफ से ही जारी किया गया, बिहार तकनीकी सेवा आयोग, जो कि btsc je को लेकर दिया गया था, लेकिन बीटीएससी आप लोग का भी बहाली करेगा तो यही रूल रेगुलेशन आप पे भी होंगे। इसका रिजल्ट आने वाला है btsc je का, तो इसकी रिगार्डिंग यह नोटिस दिया गया कि आप लोग को यदि ये गलतियाँ किए हुए हैं तो आपको आरक्षण नहीं मिलेगा। तो वो आपको हम बता देते हैं कि आप ये ने यदि ये गलतियाँ की हैं तो आपको ऑब्जेक्शन लिंक आएगा, तो उस टाइम तक आप सुधार कर सकते हैं, नहीं तो आपके रिजल्ट को होल्ड कर दिया जाएगा और आपको उससे पहले सारे कुछ तैयार रखना है। तो चलिए जानते हैं कि क्या कुछ इसमें दिया गया है। जैसे पॉइंट नंबर एट और नाइन हम लोग देखते हैं। पॉइंट नंबर एट में कह रहा है कि वैसे अभ्यर्थी जो पिछड़ा वर्ग बीसी कैटेगरी में आते हैं और अत्यंत पिछड़ा वर्ग ईबीसी कैटेगरी का दावा करते हैं कि हम बीसी में आए हैं, ईबीसी में आते हैं, तो उसको क्या करना पड़ेगा कि अवधि निर्धारित समय पर क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र जमा करना पड़ेगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपने जब Counselling किए हैं उस समय में आपने जो आय प्रमाण पत्र या जाति प्रमाण पत्र लगाए हैं तो वो अपने समय सीमा के अंतर्गत होना चाहिए, तो आपको इस कैटेगरी का लाभ मिलेगा, अन्यथा आपको जनरल कैटेगरी में डाल दिया जाएगा यदि समय सीमा उस पर निर्धारित समय सीमा के अंतर्गत नहीं रहेगा। जैसे कि सबका अलग अलग समय सीमा होती है, जैसे जाति प्रमाण पत्र का सिक्स मंथ का होता है। उसके बाद हम बात करें जो आप लोगों का आय प्रमाण पत्र होते हैं उनका भी सिक्स मंथ का होते हैं। उसके बाद आवासीय प्रमाण पत्र थोड़ा ज़्यादा होते हैं, उसके कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दोनों का आवासीय सॉरी आय और जाति प्रमाण पत्र का सिक्स मंथ का ही वैलिड होते हैं। तो आप लोगों ने यदि करेंटली वाले दिए होंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, और जो समय सीमा के अंदर का नहीं दिए होंगे तो उनको जब ऑब्जेक्शन लिंक आएगा तो उस समय में आपको सुधार करने होंगे। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं जो एस सी ए कैटेगरी में एस सी एस टी में आते हैं तो वो जो अपना प्रमाण पत्र दिए होंगे जाति प्रमाण पत्र उसके लिए ज़्यादा मायने रखते हैं। जैसे कि उसके आय प्रमाण पत्र से उतना मतलब नहीं है, लेकिन जाति प्रमाण पत्र आपको समय सीमा निर्धारित समय सीमा अंतर्गत होना चाहिए। अगर नहीं है तो वो अनारक्षित कोटि मतलब जनरल में आप लोगों को रख दिया जाएगा। और यदि नम्मा पॉइंट गर्ल्स को लेकर है कह रहा है कि वैसे महिला अभ्यर्थी जिनके द्वारा आरक्षित कोटि का दावा किया गया, महिला अभ्यर्थी में भी आरक्षण होती है कि इतना परसेंट महिला के लिए रिजर्व है, तो आरक्षित कोटि का यदि दावा किए हैं परंतु वो जाति अथवा क्रीमी लेयर, यदि आप लोग महिला कैंडिडेट है एएनएम में तो महिला ही होते हैं ज़्यादा, तो महिला कैंडिडेट है तो आप लोग महिला का ही एएनएम में सारे बहाली होते हैं, तो आप लोग क्या होंगे कि जो आ बहुत सारे महिला गर्ल्स वैसे होंगे जिनका शादी हो चुका है, तो उनको जो क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र बनाने हैं और जाति प्रमाण बनाने हैं वो पिता के यहाँ से बनाने हैं, पति के यहाँ से नहीं, पिता के यहाँ से। यदि आपने पति के यहाँ से बना लिया है तो उसका वैलिड नहीं रहेगा, तब आपको उसका आरक्षण नहीं मिलेगा। जहाँ पे आप मूल निवासी हैं वहाँ का आपका बनाने होंगे। तो ये सारा कुछ इसमें दिया गया है, तो इस बातों पर आप ध्यान देकर निश्चित रूप से आपने जो फॉर्म फिल किया है वो दिए होंगे, अगर नहीं दिए हैं तो आप लोग Counselling के टाइम आएगा तो उस समय में बना के रखिएगा और आपको उस समय में भी अटैच कर सकते हैं। तो यही जानकारी हम आपको बताने आए थे। तो जैसे ही बीटीएससी की तरफ से और भी कोई न्यूज़ हमें पता चलेंगे तो हम आपको निश्चित रूप से बताएंगे। तो आप लोग चैनल के साथ निश्चित रूप से बन जाए और यदि आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.